हेलो फ्रेंग्स वेल्कम बैक टो आज चैनल हरेकृष्णा फूद व्लोग्स और आज के मारी रेसिपी है मैलोडी ओर्यो आइस्क्रीम इस वीडियो का आप एंड तक देखना और हमेही लाइक करना शेयर करना और हमारे फॉल्वर्स बढ़ाये थैंक्यों हेलो एब्रीवन आज हम बनाने जा रहे हैं ओर्यो मैलेडी आइस्क्रीम गर्मियो के कूल कूल देखे हमें इसके लिए कौन-कौन सा इंग्रीडियन्स चाहिए ओर्यो के मैंने दो पैकेट लिए इसको खोल कर इसकी हमने करीम निकाल दी इस तरह से मैंने ओर्यो की यह बीस में से क्रीम निकाल दी और ओर्यो को हमने अलग कर दिया इस तरह से और इसमें हमने यह छोटी ही लेची भी साथ ही डाल दी थोड़ी सी चीनी अपने टेस्स के अकॉर्डिंग चीनी डालेंगे और हमें इसके लिए चाहिए मैलडी टॉफिस नार्यल का बुराधा मिलक पॉडर धूद और यह मैंने चार टॉफी मैलडी की छोटी-छोटी सी काल ली और ये हरी इलाची के छोटे से तीन इलाची के दाने निकाल ले और चार इलाची इसमें डालेंगे और कुछपिरियां बादाम की बादाम भी हम इसके साथ ही पीछने के लिए डाल देते हैं और यहें किसमिश अब हम इसको सी सब्सक्राइब पीस ने हैं हमारे पीछ कर इस तरह से असके बैटर तयार हो चेर अब अब हम पाइब चेरें कॉंप हवल क्रेम मिल्क अब इसको हम चलाएंगे और हमने मैलेडी की टॉफिस हैं सेविंट टॉफिस मैलेडी है वह हमने इसमें डाल कि दूर हो गया है मैलेडी वाला दूर देखे चकलेटी दूर बन गया इसके अंदर हम डाल रहे हैं नारियल का फुराता और दीरे-दीरे करके हम यह डालते जाएंगे और यो बिस्किट्स चीनी और इलाची वाला पैर थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे ताकि लंस ना पड़े और साथ-साथ लाते रहेंगे बैटर हमारा देखे कितना अच्छा हो गया गाड़ा और इसनी अच्छी कुश्वार हमने फ्लेम को ओफ कर गया अब हम इसके अंदर मिल्क पॉड़ा रहेंगे दो चमल्स अब हम इसको पहले अच्छे से ठंडा करेंगे और जो हमने यह निकाल के रखे हुए थी बिस्किट्स की वाइट जब हम जमाने लगेंगे पहले एक एक स्टिक जो है हम इसके अंदर इस तरह से डाल देंगे सब में इस तरह हमने यह बिस्किट की क्रीम डाली और किश्मिश दो दो पीस के किश्मिश के डाल दिया और इलाइची के दाने साम में थोड़ा थोड़ा सा इलाइची के हमने डाने डाल दिया जो छोटी हरी इलाइची के डाने प्राइची के अंदर किश्मिश और क्रीम इसके अंदर हम उपर से इस तरह से हम चम्मा से इनको भर देंगे तरह सबने यह भर कर एस्पीम के सिक्स त्यार कर लिए इसको थोड़ा थोड़ा टैप करेंगे आप इसमें अमने जब मैलडी के टॉफीस काटके रखी थी वो थोड़ी थोड़ी सी हम इसमें डाल कर दिया इसको प्रेप कर दिया अब चोको बॉल्स इसको हम इसके अंदर डाल देंगे यह बॉल्स के तरह है इस तरह इसको हम डाल देंगे इसी में खोड़ी खोड़ी से उपर और हम फिर से एक बार इसको अच्छे से टैप कर देंगे अब इसके बार हमने इसके उपर अल्मुनियम फॉल लगाएंगे और इस तरह से इसको हम बन कर देंगे इसको इसलिए लगाते ताकि इसके अंदर परफ ना जमें इस तरह से हमारी आश्क्रीम जमने के लिए फ्रीजर में डीफ फ्रीजर में जाने के लिए तयार है अब हम इसको डीफ फ्रीजर में रखने जाए आश्क्रीम बन कर हमने तीन गंटे में आश्क्रीम रेटी होगी इसको हम थोड़ा सा पानी में डाल कर इसको भाहर निकाला यह देखे यह आश्क्रीम अब इसको हम नारियर आश्क्रीम रेटी है प्लीज साथ सब एक बंच जुरू ट्राई कीजिए और हमें कमेंड बॉक्स में बताईए कि आपको याश्क्रीम याश्की लगी